राहुल गांधी भारत की राजनीती के प्रमुख नेताओं में से एक है पहले सत्तारूर दल में रहते हुए और फिर विपक्ष में रहते हुए उन्होंने आम जनता की आवाज भुलंदी से उठाने का काम किया है चार बार के चुने हुए इस देश के सांसद है और जब चार बार का चुना हुआ इस देश का सांसद एक विदेशी धर्ती पर Cambridge University जैसे विश्व विख्यात शेक्षिक संस्थान में अमेरिका और चीन के बीच चलते द्वंद में भारत की क्या एहम भूमिका हो सकती है और भारत के लोकतंत्र की चर्चा करते हैं तो मुझे लगता है कि वो इस देश का मान बढ़ाते हैं इस देश का सीना चोड़ा करते हैं गर्व से और इस देश के लोकतंत्र के इस देश के मूल्यों के धजवाहख बनते हैं उन्होंने Cambridge University में जिसकी एक बड़ी ही लेकसी है 1206 में सापित हुई थी Cambridge University और वहाँ पर पढ़ने वाले लोगों में स्टीफन हौकिंग और चार्ल्स डाविन पंडित नहरू और राजीव जीजे से लोग है और यहाँ पर बताना जरूरी है कि यह राहुल जी का भी आलमा माता है वो Cambridge में पढ़े हैं तो मुझे लगता यह देश के लिए गौरव की बात है यह देश के लिए गौरव की बात है कि विदेशी धर्ती पर महत्मा गांधी की आवास को गुझने का काम राहुल गांधी ने किया Cambridge में उन्होंने बताया कि हमारे देश के क्या मूल है जिस पर हमारा संविधान बना है और हमारे राश्च का निर्मान हुआ है कल पूरे दिन भारतिय जन्ता पाटी उनके बद्दिमाग प्रवक्ता उनके विक्षिप्त मंत्री लगा तार लगे हुए थे विदेशी धर्ती पर राहुल गांदी जी ने क्यूं बोला विदेशी धर्ती पर राहुल गांदी जी ने पेगसिस का जिक्र क्यूं किया लेकिन ये सारे मामले धराशाई हो गए क्योंकि अपने राहुल गांदी जी तो लोकतांत्रिक मुल्यों की बात कर रहे थे आता है कि वो भारत में क्यों पैदा हुए हमने क्या पाप किया था कि हम हिंदुस्तान में पैदा हुए जब ऐसे वक्तव हम लोगों ने दिखलाए तो थोड़ा हमलावर कम हुए लेकिन जब हम लोग टीवी डिवेट कर रहे थे छे बज़े तक यही था विदेशी धर्ती प आपका दामन तो आते जात समिति के सामने बात करते खेर तो छे सवाचे बज़े तक यही चल रहा था विदेशी धर्ती पेगसिस जो कि खोकला दावा और खोकले आक्षेप सावित हो रहे थे एकदम से सवाचे साड़े शे बज़े के बीच में ब्रेकिंग निउस हर चानल कि अभेलना करी मैं टीवी डिपेट पर थी मैंने गहना पक्ती जताई लेकिन मुझे बहुत जादा वक्त नहीं लगा समझने में क्योंकि ओनलाइन आनर शुरू हो गया था कि हर चानल हर न्यूज ऑर्गनाइजेशन प्रिंट के वेब पोर्टल सारे एक साथ यही ख़बर सवाचे से साड़े चे के बीच पे चलाने लगे तो थोड़ा बहुत मीडिया का एक्सपीरियंस समझ में आ गया कि वाट्साप आ चुका है खर्रा निकल चुका है सबको नतमस तक होकर चरणवंदन करके अब यह लाइन पकड़नी है